मध्य प्रदेश के खरगोन जिले के सनावद में स्थित उशिष्टित महागणपति मंदिर की अपनी एक अलग ही खासियत है। इस मंदिर में भगवान श्री गणेश के दर्शन महीने में सिर्फ एक बार ही होते हैं। मंदिर के पुजारी ने बताया कि मंदिर को सिर्फ चतुर्थी के दिन ही खोला जाता है। दावा किया जाता है कि गणेश उत्सव के दौरान भगवान गणेश खुद प्रकट होकर भक्तों को दर्शन देते हैं। हर साल गणेश उत्सव के 10 दिनों के दौरान इस मंदिर में विशेष अनुष्ठान होते हैं, लेकिन आखिरी दिन सबसे महत्वपूर्ण होता है। इस दिन मंदिर में एक विशेष यज्ञ का आयोजन किया जाता है, जो यहाँ की परंपरा का हिस्सा है। यज्ञ के समय एक अद्भुत दृश्य देखने को मिलता है, जब मंदिर के पुजारी हवन कुंड में जलती आग के बीच लेट जाते हैं तो स्थानीय लोग बताते हैं कि उस समय आग उन्हें छू भी नहीं पाती है। मान्यता यह है कि जैसे ही यज्ञ पूरा होता है, उसी समय हवन कुंड की अग्नि की लपटों में भगवान गणेश प्रकट होते हैं और सभी भक्तों को दर्शन भी देते हैं। प्रतिष्ठित महागणपति मंदिर में विराजमान भगवान गणेश की दुर्लभ मूर्ति ही इस मंदिर को खास बनाती है। यहाँ भगवान चतुर्भुज रूप में कमलासन है। उनकी गोद में नील सरस्वती देवी बैठी हैं। ऐसी मूर्ति न केवल भारत में बल्कि पूरी दुनिया में और कहीं भी नहीं देखने को मिलती है। हालांकि उत्तिष्ठित महागणपति के दो और भी मंदिर हैं। पहला दक्षिण भारत और दूसरा चीन में है, लेकिन यह दोनों मंदिर अब खंडर हो चुके हैं। ऐसे में खरगोन का यही एकमात्र मंदिर शेष है, जहां भगवान पूर्ण कलाओं के साथ विराजमान है। ऐसी ही धार्मिक खबरों को देखने के लिए सब्सक्राइब करें देश हित।